प्रमुख बर्मेस्तोर मुख्या हत्या कांड का जो मामला है अभी तक नहीं सुलज सका है जी हाँ CBI भी इस गुथी को अभी तक नहीं सुलजा पाई है इस बीच रणवीर सेना की बिहार इकाई ने इस मामले को उठाते हुए बड़ा दावा किया है जी हाँ आपको बताते चले बर्मेस्तोर मुख्या की हत्या भोजपूर के जिला मुख्याले आरा में कर दी गई थी कर्णी सेना के प्रदेश अध्यक्ष रिंकू सिंग ने इस मामले में भाजपा माले की विधायक मनोज मंजिल की सनलिप्तता का दावा किया है उन्होंने कहा है कि अगर सीवियाई सही तरीके से मामले की जाच करें तो कहीं न कहीं इस मामले में माले विधायक की सनलिप्तता पाई जा सकती है दरसल कर्णी सिना के प्रदेश अध्यक्ष खुद का नाम भागपा माले समर्थक नेबुलाल राम हत्याकान में लाए जाने पर सफाई पेश करने के लिए पत्रकारों से बाचीत कर रहे थे मामले में पुलिस के खुलासे के बाद राजपुत कर्णी सेना के प्रदेश अध्यक्ष सा भोजपुरिया जनमोचा के राश्ट्रिये प्रधान सचीव रिंकु सिंग ने गुरुबार को प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि उन्हें फसाने के लिए जूटा आरोप मढ़ा जा रह है पुलिस की जाच में इसका परदा फास हो गया है किसी भी जनप्रति निधी एवं आम आदमी के उपर ऐसा आरोप लगे तो पुलिस प्रशासन मुख्य रूप से जाच कर सही कारेवाई करे ताकि किसी भी निर्दोस या बेगुना आदमी को जेल जाना नहीं पड़े छे उन्होंने कहा कि विधायक मनोज मंजीर जेपी सिंग हत्याकान में आरोपी थे उस मामले में वह नो महीना ज्रेल में थे बेल पर वह बाहर आये हुए हैं जेपी सिंग हत्याकान का केस वापस लेने के लिए दवाब बनाया जा रहा है उन्होंने बताया कि 2012 में 1 जून को बहुँ चरचित रणवीर सेना के सुप्रीमो बरमेस्यूर मुख्या हत्याकांड की निस्पक्ष जाज करने पर विधायकी सनलिप् सतास सामने आ सकती है जियां तो बर्मेस्टोर मुख्या हत्या कांड का मामला जो है अभी तक सुलज नहीं पाया है इसकी गुथी नहीं सुलज पाई है हलाकि इसमें एक नया दावा किया गया है कर्णी सेना की तरफ से साफ साफ कहा गया है कि बरमिस्त और मुख्या हत्या कांड में माले विधायक मनोज मंजिल की सनलिप्तता हो सकती है बड़ा दावा किया गया है देखने वाली बात होती है कि इस आरोप के बाद मनोज मंजिल का क्या कुछ बयान सामने आता है अगर आपको ये ख़वर अच्छी लगी हो तो हमारे चनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा फेस्बूप पेज को भी लाइक और फॉलोग कीजेगा धन्यवाद